नमस्कार साथियों, स्वागत आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। कक्षा 10 से उत्तीर्ण विद्यार्थियों को स्थानांतरण प्रमाण पत्र व प्रवेश देने के संबंध में एक महत्वपूर्ण आदेश आए हैं, जिसके संबंध में चर्चा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। सामान्य तौर पर यह परंपरा रही है कि tc और marksheet एक साथ ही बच्चे को दी जाती है, लेकिन अभी तक marksheet किसी कारणवश नहीं पहुंच पाई है सभी विद्यालयों में। तो उस संबंध में आदेश आए हैं कि हमें क्या व्यवस्था करनी है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा सत्र 2020-21 में प्रविष्ट कक्षा 10 के विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम जारी कर दिया गया है, परंतु माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर से विद्यालयों को कक्षा 10 के विद्यार्थियों की अंक तालिका नहीं पहुंची है। उक्त परिस्थितियों के कारण कतिपय संस्था प्रधानों द्वारा विद्यार्थियों को स्थानांतरण प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं करवाया जा रहा, जिसके अभाव में विद्यार्थी को कक्षा 11 में प्रवेश लेने में कठिनाई आ रही है। समस्या ये है कि दसवीं की जो marksheet है वो पहुंची नहीं है और उसके अभाव में काफ़ी संस्था प्रधान हैं जो बच्चे की tc नहीं काट रहे, जिसके कारण वो कक्षा 11 में प्रवेश लेने से वंचित हो रहा है। तो आदेशों में स्पष्ट किया गया है कि आप बच्चे को जो tc है वो बिना marksheet भी दे सकते हैं और आपको देनी ही पड़ेगी। यदि आप चाहें तो ऑनलाइन जो अंक तालिका है उसकी आप जो कॉपी है वो दे सकते हैं। कक्षा 10 का परिणाम ऑनलाइन जारी किया जा चुका है, तो विद्यार्थियों की ऑनलाइन अंक तालिका के आधार पर tc का आवेदन होने पर संबंधित संस्था प्रधान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की अधिकृत वेबसाइट से अंक तालिका मिलान कर स्थानांतरण प्रमाण पत्र जारी करें। जैसे ही tc जारी करें, उसमें जो भी आपको अंक वगैरह भरने हैं वो आप जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ बच्चे की जो अंक तालिका है उसको डाउनलोड करें, उसको प्रिंट करें और उसको मिलान करके tc जारी करें, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अब आगे दे रखा है कि बच्चा जिस विद्यालय में प्रवेश लेना चाहता है कक्षा 11 में, उस विद्यालय के संस्था प्रधान में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की अधिकृत वेबसाइट से अंक तालिका का मिलान कर कक्षा 11 में स्थायी प्रवेश देना सुनिश्चित करें। यहाँ पर एक शब्द दे रखा है स्थायी प्रवेश, तो बच्चे को marksheet के अभाव में अस्थायी प्रवेश नहीं देना है, बच्चे को स्थायी प्रवेश ही देना पड़ेगा। साथ ही उम्मीद करता हूँ कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। आप लाइक शेयर करें, साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.